इस वीडियो में बात करेंगे IPL 2023 के 38वें मुकाबले के बारे में, जो खेला जाएगा पंजाब किंग्स और Lucknow Super Giants के बीच में। मेरे भाई, ये दोनों ऑलरेडी एक मैच IPL 2023 में खेल चुकी है और पंजाब किंग्स ने लखनऊ को उसके घर में घुस के हरा दिया है। लखनऊ को मेरे भाई 156 रन पे समेट दिया था और उस टारगेट को काफी इजीली चेंज कर लिया मेरे भाई। और अब जो मैच खेला जाएगा वो पंजाब के घर में खेला जाएगा, तो जो लखनऊ है वो अपने हार का बदला लेने का पूरा कोशिश करेगी पंजाब किंग्स से। तो इस वीडियो में आपको इस मैच के बारे में एक चीज बताएंगे, तो वीडियो को एक सेकंड में मिस नहीं करना मेरे भाई। बता दूं, दोनों टीम अभी तक 7 मैच खेली है, जहां पे मेरे भाई दोनों टीम ने 4 मैच विन करा है। 7 में से 4 मैच जो है मेरे भाई वो पंजाब ने भी विन करा है और 7 में से 4 मैच जो है वो लखनऊ ने भी विन करा है। विनिंग चांसेज अराउंड दोनों के जो है वो 60-50% के आसपास रहते हैं। बात करूंगा सबसे पहले पंजाब किंग्स के बारे में, तो इसका सब 60% विनिंग रहता है, मतलब हर 10 में से 6 मैच विन करता है मेरे भाई। हाईएस्ट 214 रन है और लोएस्ट 142 रन है। लखनऊ की बात करो तो इसका 50% विनिंग चांसेस रहते हैं, हर 10 में से 5 मैच विन करता है मेरे भाई। यहाँ हाईएस्ट 213 रन है और लोएस्ट 127 रन है मेरे भाई। बात करें ये मैच जो है 28 तारीख को यानी कल खेला जाएगा। ये फ्राइडे का मैच होगा। मैच का टाइमिंग होगा 7:30 बजे का, मतलब 7:30 में मैच खेला जाएगा। जियो सिनेमा पे इस मैच को आप बिल्कुल लाइव फ्री में देख सकते हैं। बिंद्रा स्टेडियम पंजाब में ये मैच खेला जाएगा, मतलब पंजाब जो है वो अपने होम ग्राउंड पे मैच खेलेगी। मार्केट में हमारे नाम से बहुत ज़्यादा फेक चैनल बन गए हैं, उसे बचने के लिए मैंने धमाका नंबर 7201050006 दे दिया है। और बता दूं मेरे भाई कि बहुत लोग टेलीग्राम पे फॉलो नहीं कर रहे हो। अब आज जो मैच चला था, आज आज वाला मैच भी आपको बिल्कुल फ्री में दे दिया था, और जो लोग जुड़ जुड़ के जुड़ के रखे हैं, लंबी भी आपको फ्री में दिया था सेशन का, वो जाके चेक कर सकते हो मेरे भाई। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। सबसे पहले बात करेंगे टीम प्रीव्यू के बारे में, तो पंजाब का टीम के बारे में सबसे बड़ा एक दिक्कत जो अभी आ रहा है कि शिखर धवन का फिटनेस, शिखर धवन को शोल्डर इंजरी हो गया है और वो मैच खेल नहीं रहे मेरे भाई, जिसकी वजह से कप्तानी का भी एक इशू आ रहा है और टॉप ऑर्डर में एक बैट्समैन का भी कमी हो रहा है। वहीं बात करूँ तो मिडिल ऑर्डर अच्छा परफॉर्म कर रहा है इस टीम का, ऑलराउंडर में भी मेरे भाई सबको अच्छा परफॉर्म कर रहा है। ऑलराउंडर में आप चाहे सैम कुरन को देख लो, चाहे आप लियाम लिविंगस्टोन को देख लोगे, चाहे आप शाहरुख खान को देख लोगे, चाहे जितेश शर्मा को देख लोगे, सारे अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं। बॉलिंग में अर्शदीप सिंह ने लास्ट मैच में भयंकर परफॉर्मेंस दिया था और इस मैच में भी परफॉर्म करेंगे मेरे भाई। जब भी टीम जो है वो चेंज कर, चेंज करती है तो थोड़ा सा डिफिकल्टी करती है, बाकी डिफेंड में बहुत बेहतरीन टीम है। अगर पहले बैटिंग करके 175 प्लस या 70 प्लस का स्कोर बना देगी तो सामने वाला को आसानी से चेंज नहीं करने देती है मेरे भाई। बता दूं वही Lucknow Super Giants के बारे में कि इसका सबसे बड़ा दिक्कत है मेरे भाई, इसका सबसे बड़ा दिक्कत है कैप्टेंसी। केएल राहुल को कैप्टेंसी करने बिल्कुल नहीं आता है। मेन बॉलर का बिश्नोई का ओवर रोक के और उसका पार्ट टाइमर से बॉलिंग करवाते हैं, बाद में मैच हारने के बाद बोलते हैं मिस्टेक हो गया है। इसको कैप्टेंसी करने नहीं आ रहा है, इसका फॉर्म भी उतना अच्छा नहीं है, मतलब कि रन बॉल के हिसाब से ही खेल रहा है, ज़्यादा तेज खेल नहीं पा रहा मेरे भाई।
इस टीम का स्पिन बॉलिंग जो है वो बिगेस्ट स्ट्रेंथ है, चाहे आप कृष्णप्पा गौतम को देखोगे, चाहे आप बिश्नोई को देखोगे, चाहे मेरे भाई आप कृणाल पांड्या को देखोगे, सारे बहुत अच्छा स्पिन बॉलिंग फेंक रहे हैं। बाकी मेरे भाई इंटरनेशनल जितने भी बैट्समैन हैं बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, काइल्स मार्श से लेकर पूरन तक सारा प्लेयर अच्छा परफॉर्म कर रहा है। टीम में दीपक हुडा और बदोनी सबसे वीक पॉइंट है, ये दो प्लेयर की वजह से टीम जो है वो मिडिल ऑर्डर में रन नहीं बना पाती है। बदोनी का फिर भी बोलूंगा, लेकिन हुडा का फॉर्म तो बहुत ज़्यादा खराब है मेरे भाई। पांचवें बॉलर का इशू है, हर मैच में पांचवा बॉलर चेंज होता है और कोई परफॉर्म नहीं कर रहा है पांचवा बॉलर इसका, जिसकी वजह से मैं डेप्थ में जाके लास्ट के सोलह सत्रह अठारह उन्नीस ओवर में बहुत रन खा जाता है इसका बॉलर सब। बात करोगे पिच रिपोर्ट के बारे में तो जो पिच है बिंद्रा स्टेडियम पंजाब का मेरे भाई, ये पिच पे बहुत अच्छा बाउंस होता है, गेम बहुत अच्छा देखने को मिलता है, अच्छे Jackpot Match बनते हैं, इस चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा। और बाउंस फास्टर्स को बहुत ज़्यादा मिलता है। साउड साइड बाउंड्री मेरे भाई लार्ज है, इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। और स्ट्रेट बाउंड्री जो है वो छोटा सा छोटा है, मतलब ये जो बाउंड्री है, ये पिच है, तो साइड का जो बाउंड्री है मेरे भाई लार्ज है और सामने का बाउंड्री जो है वो थोड़ा सा इसके मुकाबले में छोटा है, जिसके वजह से साइड में बॉल बैट्समैन बहुत ज़्यादा फंसते हैं रन मारते हुए, इस चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा। स्पिनर को बहुत अच्छा टर्न मिलता है इस पिच पे, तो इस पिच पे स्पिनर बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। जैसे आप बिश्नोई को ले लो, चाहे आप मेरे भाई बाकी स्पिनर्स को ले लो, सारे स्पिनर जो है मेरे भाई वो बहुत बढ़िया परफॉर्म करेंगे। राहुल चहर भी इस मैच में विकेट लेते हैं आपको देखने मिल सकते हैं। हाई स्कोरिंग ग्राउंड है, अच्छा रन देखने को मिलता है। लास्ट पांच मैच इस ग्राउंड का देखोगे तो 174 है, उसके बाद 153 है, 191 है, 170 है, 183 है, जिसमें से मेरे भाई जो है डिफेंड हुआ है दो टारगेट 191 का, 174 का, बाकी 183 चेंज हुआ है, 170 चेंज हुआ है, 153 चेंज हुआ है। रिसेंट फॉर्म की बात करोगे तो पंजाब का रिसेंट फॉर्म काफ़ी खराब है। वैसे तो लास्ट मैच जो है वो विन करके आ रहे हैं, लेकिन इसका फॉर्म बहुत खराब है मेरे भाई। लास्ट मैच में मुंबई को जो है बहुत बुरी तरह हराया था मेरे भाई, और मुंबई एकदम धरने पे आ गई थी इस टीम के सामने में। उससे पहले एक मैच विन कराया और तीन मैच लॉस, मतलब लास्ट पांच में से दो मैच विन कराया और तीन मैच मेरे भाई लॉस करा हुआ है। वहीं बात करोगे लखनऊ के बारे में तो लखनऊ तीन मैच विन करी है मेरे भाई और दो मैच लॉस करी है। लास्ट मैच जो है वो हार के आ रही है। विकेट फॉल की बात की जाए तो यहाँ पे टोटल 108 विकेट गिरे हैं पिछले 10 मैच में, जहाँ पे मेरे भाई 50 विकेट जो है वो लिया है फास्टर ने और अंठावन विकेट जो लिया है वो स्पिनर ने लिया है। तो देखा जाए तो स्पिन का भी विकेट लेने का चांसेज यहाँ पे हाई रहता है। अभी बात करोगे वेन्यू स्टेट्स के बारे में तो चेजिंग वेन्यू है मेरे भाई, चेज होना पसंद रहता है इस पिच पे और चेज अच्छा परफॉर्म करते हैं। सेकंड बैट पे टीम बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। 59 मैचेज हुए हैं, बाईस छब्बीस मैच जहां पे डिफेंड हुआ है मेरे भाई और 33 मैच चेज हुआ है। एवरेज स्कोर एक सौ छियासठ रन का है, इस मैच में भी आपको एक सौ पैंसठ प्लस का स्कोर देखने को मिलेगा। हाईएस्ट 240 रन लगा है, लोएस्ट 60 रन लगा है। रिसेंट जो दोनों टीम के बीच में मैचेस खेले गए हैं पंजाब और लखनऊ के बीच में, लास्ट मैच जो खेला गया था उसमें मेरे भाई लखनऊ जो है वो बनाई थी मेरे भाई एक सौ तिरपन रन और उसको पंजाब ने डिफेंड करा दिया था, मेरे लखनऊ ने डिफेंड करा दिया था। वहीं बात करोगे आप तो IPL 2023 पिछले साल का था, IPL 2023 की अगर बात करोगे तो लखनऊ ने एक सौ उनचास रन बनाया था और पंजाब किंग्स ने उसको चेज कर लिया था मेरे भाई। तो देखा जाए तो दोनों का जो एक इस साल जो है एक मैच हुआ है वो पंजाब जीत चुकी है, पिछले साल एक मैच हुआ था वो मेरे भाई लखनऊ जीता था।
अब बात करेंगे प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो आपको बता दूं कि पंजाब की तरफ से अगर धवन फिट हो जाते हैं तो धवन खेलेंगे, नहीं तो फिर अदर टांडे ही आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद मेरे भाई प्रभु जैसे देखने को मिलेंगे, उसने छब्बीस रन बनाया है। भानुका राजापक्षा दिख सकते हैं आपको, लियाम लिविंग स्टोन दिखेंगे जो कि लास्ट मैच में एक विकेट लिया था, दस रन भी बनाया था। जितेश शर्मा दिखेंगे, उसके बाद सैम करन दिखेंगे, उसके बाद शाहरुख खान दिखेंगे। बॉलिंग में हरप्रीत सिंह दिखेंगे, उसके बाद मेरे भाई राहुल चहर दिखेंगे, नाथन एलिस और कगिसो रबाडा दोनों में से एक प्लेयर दिखेगा, चांसेज है कि रबाडा ही दिख सकते हैं आपको, और अक्षदीप सिंह दिखेंगे। वहीं बात करोगे एलएसजी के बारे में, तो एलएसजी की तरफ से आपको केएल राहुल दिखेंगे, क्विंटन डिकॉक दिखेंगे और मेरे भाई आपको दिखेंगे Deepak Chahar. Quinton de Kock available हो गया है, 99.9% चांसेज है कि इस मैच में खेलते हैं आपको दिख सकते हैं। वहीं बात करें तो दीपक हुड्डा पहला डाउन पे जो अभी लगातार सारे मैचेज में फ्लॉप ही गया है, जब सात मैच खेला है सातों में सातों मैच फ्लॉप रहा है मेरे भाई। मार्कस स्टोनिस दिखेंगे, उसका उसका फिनिशर के तौर पे कृणाल पांड्या और निकोलस पुरान दिख सकते हैं और आयुष बदोनी दिखेंगे मेरे भाई। बॉलिंग डिपार्टमेंट में नवीन हक बहुत अच्छा बॉलिंग कर रहे हैं, अमित मिश्रा दिख सकते हैं इसमें। स्पिन डिपार्टमेंट में आवेश खान दिखेंगे और रवि बिश्नोई दिखेंगे। तो ये टीम रहेगी मेरे भाई। बाकी अगर बात करोगे तो इसके पास एक पांचवें बॉलर का कमी है, ये एक सबसे बड़ा दिक्कत है, अमित मिश्रा को खिलाना पड़ेगा इस टीम को। बाकी मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल में पहली बार तो सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम पे फॉलो करना नहीं भूलिएगा। टेलीग्राम में क्लास आज का भी मैच जो है राजस्थान विनर आपको फ्री में दे दिया था, सेशन लंबी फ्री में दे दिया था, जाके चेक कर सकते हो मेरे भाई। चलिए हर हर महादेव, जय महाकाल।